पिछले तीन हफ्तों में यह दूसरी सुसाइड है, इस साल की तीसरी सुसाइड है और पांच भी अननाचरल डेथ है, यह तो अब पिछले तीन महिने में दूसरी सुसाइड है, यह बिल्कुल भी acceptable नहीं है, कि आप इतने बड़े इंस्टिटूशन में हो, आप सुसाइड कं कि इनका attendance की वजह से इनने फेल कर दिया गया, जिसकी वजह से, और जो summer term course होता है, एक policy होती है, कि अगर जावा बच्चे फेल हुए है, तो प्रोफेसर उसी साल में summer की छुट्टियों में, वो course कंप्लीट करा सकता है, प्रोफेसर पढ़ाने को त्यार था, लेकिन दोवा जो कि Dean of Academic Affairs है, उन्होंने sign नहीं किया, जिसकी वजह से summer term course नहीं हो पाया, जिसकी वजह से 6 महिने student भागे, कि सार आप मारा course करा दो, करा दो, लेकिन वो नहीं हो पाया, जिसकी वजह से academic pressure बढ़ा, वो fail हो गए, और intense season नहीं बैट पाय, जिसकी वजह से उन्हें ये गलट क पड़ता है, बड़ ऐसा नहीं होता है, कि 40 उच्चे नहीं पड़ते हैं, इस साल में ये चौती बार हुआ है, और हम फर्स्ट ये, मला हमें यहाँ पर आ हुए स्रिफ देड़ साल हुआ है, हमने ये गटना है, कम से कम 10 बार सुनी है, कि कोई hanged होगी, या फिर कोई missing हो गय लेकिन उसका कभी भी proper reason officially कभी नहीं बताते हैं, लेकिन हमें पता होता है, क्योंकि हमारे साथ का है, कल तक हमारे साथ ही गूम रहा था, हमें पता है कि उसके साथ क्या हो रहा है, उसकी main दो ही reason है, सबसे बड़ा reason तो यह है, कि यहाँ के professors के पास इतनी power है, इतनी power है, पिछले माईने जो दीदी एक suicide हुई थी, गल्स की, उसमें भी same यही सीन था, उनका PPO था, pre placement offer, वो भी job 15 दिन करके आ चुकी थी, लेकिन उनको भी fail कर दिया, जिसके वैसे उनकी job cancel हो गई, यहाँ के professor बहुत ही ज़्यादा insensitive, and बहुत ही ज़्यादा arrogant है, they are not ready to hear anything, जो problem ह सुनना ही नहीं चाहते हैं